आज की हमारी रेसिपी बच्चो के लिए है आज हम बनाएंगे पास्ता बच्चो को लंच बॉक्स में देने के लिए बच्चे बहुत स्वाथ से खाते भी हैं और जटपट से बन भी जाती है यह हमने एक कराई में तेल गरम कर लिया, उसमें हरी मिर्चे डाल दी है, हरी मिर्चे आप चाहे तो डाले या नहीं भी डाल सकते हैं और जो ओल है वो घी भी यूज कर सकते हैं या फिर ओल है आपके उपर है यह प्याज डाल दिया है हमने क्यूब्स में कटे हुए अगर बच्चों को पसंद नहीं है तो बच्चे हटा कर भी खा सकते हैं अब इसे हम थोरी देर के लिए भूनेंगे बहुत ज्यादा भूनेंगे नहीं कोई भी सब्जी को बहुत ज्यादा तेल में नाहीं भूने तो अच्छा रहता है और यह डाल दिया हमने बारी कटा हुआ कैपसिकम इसे भी हलका सा भूनेंगे हम आप कैपसिकम के साथ यलो कैपसिकम फिर वी डाल सकते हैं या फिर बच्चों को पसंद होतों मटर भी इसमें डाल सकते हैं बीन्स भी डाल सकते हैं चोगी सिस्जनल सबजी है जो बच्छे पसंद करें अब इस thoughरी दर भूनने के बाद इसमें में डाल सोस हमने डाल दिया केचप वान टेवल स्पून और ये हाप टीज्पून डाला हमने चिली सॉस जिसे की तीखा कम हो और ये स्वोया सॉस वान टीज्पून डाल दिया हमने इस से बहुत अच्छा टेस्ट आता है बचोंको पसंद भी आता है और इसे तोई दर भुनने के पास्ता डाल दिया पास्ता को नमक और तेल डाल कर हमने पहले रह कर लिया था उसे द्युन के रखा हुआ पता डाल कर इस भी मिला लेंगे हम और इसे हम गर्मा गर्म बच्चों को देंगे बच्चे इसे ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं या फिर लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं ओके फ्रेंड्स जश्पर्ट से ये लंच रेसिपी बनाईए और एंजॉय करिए